जी हाँ तो इस दुनिया में कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम बरसों से घिसे जा रहे हैं या इस्तेमाल करते आ रहे हैं, जो बहुत ही दिलचस्प है और इतना दिलचस्प कि हमारी इसके बारे में आने वाली ये पांचवी वीडियो है। तो रास्ते में आने वाली हर चीज़ को अपने अंदर लपेटने वाले पेड़ों से लेकर आपके बचपन की पुरानी अजीब व गरीब यादें, जिन्हें सोचकर आप आज भी घबरा जाते हैं, उन यादों तक चलिए हम कुछ समय पीछे जाकर के वक्त की करतूतों पर फिर से नज़र डालते हैं। मैं गोल्फ का खिलाड़ी तो नहीं हूँ, लेकिन इस दुनिया में बहुत सारे गोल्फ खेलने वाले हैं जो कि बड़ी खुशी के साथ उन छोटी सफ़ेद गेंदों को हज़ारों बार हिट करते हैं। गेंद को कितनी बार मारा गया इस बात का अंदाज़ा आप इसे देखकर लगा सकते हैं। इस गेंद की हालत इतनी खराब हो गई कि इसके ऊपर जो डिम्पल्स होते हैं ना, ऐसा लगता है कि जैसे इस पर कभी थे ही नहीं। जब गेंद हवा में उड़ रही होती है तो ये डिम्पल काफ़ी हद तक खिंचाव को कम कर देते हैं, जिससे ये दूर जाने में सक्षम रहती है। तो भले ही इस गेंद को हज़ारों या सैकड़ों बार इस्तेमाल किया गया हो, लेकिन इसकी यह हालत देखकर अब आप कह सकते हैं कि गेंद कचरा बन चुकी है। हुक और आई लैच जैसी चीज़ का इस्तेमाल लगभग हर जगह होता है, दरवाजों को बंद रखने से लेकर दरवाजों को खुला रखने तक। लेकिन बार बार हुक खोलने और बंद करने के दौरान ये अपनी जगह एक छाप छोड़ सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख ही सकते हैं। जी हाँ सालों से इस्तेमाल किए जाने वाला ये हुक ईंट की दीवार को अपनी तेज धार से खा चुका है और वहाँ एक गोल सर्कल बना दिया है। हम्म मैं सोच रहा हूँ कि इस तस्वीर को संभाल के रखूँ और अजीब तरह से संतोषजनक वीडियो में भी इसका इस्तेमाल करूँ। ये देखते हुए कि हमें एक रात में छह से आठ घंटे तक ही तकिए पर आराम फरमाते हुए बिताते हैं, लेकिन कभी कभी तो सालों या दशकों तक हम में से ज़्यादा लोग इन्हें शायद उतनी बार साफ़ भी नहीं करते होंगे जितनी बार करने चाहिए। मुझे पता है कि मैं भी नहीं करता, लेकिन भाई मैं उतना गुनहगार नहीं हूँ जितना कि अगला आदमी। ये तकिया ज़ाहिर तौर पर किसी ऐसे इंसान के कमरे का लगता है जो कि धूम्रपान किया करता था, सोता तो था ही और साथ ही बिस्तर पर वीडियो गेम भी खेलता था। समय के साथ पसीने और धुएँ ने धीरे धीरे तकिए को पूरी तरह से काला कर दिया और इसीलिए इसका रंग नए तकिए के रंग से बिल्कुल अलग दिखाई दे रहा है। हम्म कैसे कैसे लोग हैं भाई। जी हाँ यहाँ एक बुरी बात मैं आपको ग्रेवस्टोन के बारे में बताने वाला हूँ, जो सैकड़ों साल पुराने हैं। पिछले युगों की ये ग्रेवस्टोन को बनाने के लिए लाइमस्टोन, सैंडस्टोन या इसी तरह की नरम चट्टान का इस्तेमाल किया जाता था और उनकी देखरेख के लिए कोई नहीं होता है तो वे धीरे धीरे समय के साथ बर्बाद हो जाती हैं। तो जब एक रेडिट यूज़र क्वाइटली स्मर्किंग ने अपने पुराने रिश्तेदार की कब्र को ढूंढना शुरू किया, ये बात 2022 की है, तो वे इस बात को लेकर खुश थे जब फाइंड से पता चला कि हेडस्टोन अभी अच्छे आकार में था। उसने एक तस्वीर जो कि 2006 में साइट पर अपलोड की गई थी वो देखी, लेकिन जब वे वहाँ पर पहुँचे तो पत्थर इस वक्त कुछ ऐसा दिखाई दे रहा था कि इसका नक्शा पूरी तरह से खराब हो चुका था। इस पर लिखा हुआ नाम भी नहीं पढ़ पा रहे थे वो। ये वही पत्थर है, इसको पहचानने का एक ही मात्र तरीका बस ये था कि उसके टॉप पर एक उसी तरह का गोलाकार इंटेंट था। ये देखते हुए कि ये यहाँ अठारह से है तो उसकी हालत काफ़ी खराब हो चुकी है पिछले 16 सालों में, लेकिन इसका क्या कारण हो सकता है? तो कह सकते हैं कि शायद इस इलाके में ज़्यादातर एसिडिक बारिश होती होगी, क्योंकि जब हवा में प्रदूषण छोड़ा जाता है तो वे कंडेंशन के साथ मिल जाता है, जिसकी वजह से दुनिया के कुछ हिस्सों में बारिश बहुत ही एसिडिक हो जाती है। और जब इस तरह की बारिश होती है तो ये तेज़ी से उन चीज़ों को नष्ट कर देता है जिन्हें सैकड़ों वर्षों से हाथ नहीं लगाया गया हो। अब या तो ये एक वजह हो सकती है या ये भाई साहब गलत कब्र पर आ गए। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में आगे बताइएगा।
खैर, आपको बता दूँ, मेरी दादी को यादजी का खेल बहुत ज़्यादा पसंद है। ये एक डाइस गेम है जो खिलाड़ी पाँच डाइस रोल करता है ताकि एक कॉम्बिनेशन बने। पर आपको इसकी लत भी लग सकती है भाई, जो कि रेडिट यूज़र जियो बहुत अच्छी तरह से जानता है। उनकी सास यादजी बहुत अच्छे से खेलती हैं और उन्होंने अपने पसंदीदा डाइस के सेट को इतने सालों में कई बार रोल किया है कि उनका रंग और रूप दोनों ही बदल चुके हैं। वे इतने सालों में इतना घिस चुके हैं कि अब ऐसा लगता है जैसे ये डाइस प्लास्टिक के नाम नहीं, बल्कि मार्चपन से बने हुए हैं। और मुझे तो आश्चर्य है कि क्या वे अभी भी उन्हें अच्छे से रोल कर पाते हैं, या हम ऐसा कह सकते हैं कि सास की इस शरारत से पासे पलट चुके हैं भाई। तो जनाब, मुझे पता है कि आजकल बहुत सारे फैंसी चीज़ें घरेलू सफ़ाई के लिए बाज़ार में मौजूद हैं, जैसे रूमबोस और रोबो मॉप्स लेकिन मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो पुराने ज़माने के झाड़ू से बहुत ज़्यादा प्यार करता है और सिर्फ़ अकेला मैं ही नहीं हूँ। जैसा कि ये तस्वीर बताती है, ये अलग अलग स्टेजेस के तीन झाड़ू हैं, जो कि सबसे पीछे वाला झाड़ू है। ऐसा लगता है उसे कभी काम पर नहीं लगा गया। और वहीं जो आगे वाला झाड़ू है, उसे देखकर लगता है कि इसको कभी आराम नहीं मिला। आप लोगों को बताता हूँ कि ये तीनों झाड़ू का इस्तेमाल एक मशीन की दुकान में किया गया था, जो कि आप इन्हें देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। जरा मुझे तो लगता है कि दुनिया की सबसे साफ़ मशीनों की दुकान होगी। हालाँकि ये शायद इस इंसान के घर जितना साफ़ तो नहीं है। अगर हम बात इसके इस डस्टर की करें तो शायद ये डस्टर प्रोफेशनल क्लीनर द्वारा इस्तेमाल में लाया गया। इस डस्टर से इतने सारे मकड़ी के जालों को साफ़ कर दिया गया है कि इसके तो भाई ब्रसल्स बिल्कुल ही घिस गए। क्या आप देख पा रहे हैं? देखें तो मेरा घर का डस्टर दिखने में बिल्कुल नया है, लेकिन मकड़ी के जालों से भरा हुआ। हम्म, भाई हमें से कुछ लोग साफ़ सफ़ाई से नफरत भी करते हैं। जब भी मैं किसी सुपर स्टोर या फार्मेसी के अंदर उन कैंडी डिस्पेंसर को देखता हूँ तो मुझे हमेशा जेब भर लेने का मन करता है, लेकिन जब मेरी आँखों ने ये मंजर देखा तो ये तस्वीर एक लोकल फार्मेसी अमेरिका की है। हम्म, मुझे तो लगता है कि मुझे ये अब भी पसंद नहीं है। रेडिट पोस्टर ओवन थेटिकी ने बताया कि ये स्किटल कैंडीज इस डिस्पेंसर के अंदर लगभग एक साल से पड़े हुए है। सूरज की धूप से ये कैंडीज पूरी तरह से पिघल गई हैं, जिसकी वजह से इन कैंडीज का चमकीला रंग भी उड़ चुका है और कुछ शुगर क्ले क्रिस्टल्स भी फट चुके हैं। मुझे तो लगता है कि एक दूसरे से चिपक के एक बड़ी कैंडी बन गई होगी। यहाँ के मालिकों ने इसे खाली क्यों नहीं किया भाई? आपको बता दूँ, इन मशीनों को भरने के लिए वेंडर्स को हायर किया जाता है और फार्मेसी के मालिकों के पास इनकी चाबियाँ नहीं होती। शायद ये वेंडर्स तभी आते होंगे जब डिस्पेंसर खाली हो जाता होगा। इस मामले में मैं ये सोच रहा हूँ कि इसे कैंडी स्किटल स्टिक को भरने के लिए मालिक का कितना खर्चा आएगा। इन्हें देखकर सोचकर तो मेरा जबड़ा ही दर्द करने लग गया भाई। वक्त क्या होता है पेड़ हमें बताते हैं, वे सैकड़ों सालों तक फल फूल सकते हैं। ये हर दिन धीरे धीरे बढ़ते हैं और लंबे होते जाते हैं, लेकिन जब उनके रास्ते में कोई चीज़ आ जाती है तो वे फिर भी नहीं रुकते। इसके बजाय वो इन चीज़ों पर अपना घेरा बना लेते हैं और कभी कभी तो चीज़ें उनके अंदर समा जाती हैं। इसलिए आपको ऐसा लग सकता है कि इस पेड़ के बीच में छेद किए गए हैं और इसके अंदर बाड़ को लगा दिया गया है, लेकिन ये सब असल में एक नेचुरल प्रक्रिया है जिसे साइंस के रूप में एडाफोकोट्रोपिज्म कहा जाता है। ये सिर्फ़ इस बाढ़ की बात नहीं है, ये पेड़ सालों साल किसी भी चीज़ के आसपास बढ़ सकते हैं, जैसे ये फायर हाइड्रेंट ही ले लो।
ऐसा लगता है कि इस पेड़ को पता था कि यहाँ बहुत सारा पानी पीने के लिए एकदम सही जगह है। आप कह सकते हैं कि हाइड्रेंट प्यासे के जाल में फंस गया, लेकिन कभी कभी छोटी चीज़ें पूरी तरह से पेड़ के अंदर समा जाती हैं, जैसे कि ये वाली कील। मैं पेड़ के इन रिंग्स को धन्यवाद देना चाहूँगा, जो कि हमें बताती है कि पेड़ हर साल कितना बड़ा है, और इसे देखकर हम ये भी कह सकते हैं कि किसी ने इस पेड़ में कील पच्चीस साल पहले ठोकी है, लेकिन पेड़ को सिर्फ़ दो या तीन साल लगे हैं। इसको पूरी तरह अपने अंदर लेने में, भाई, मेरे को तो इसे देखकर ऐसा लगता है कि वो पेड़ एक कील ज़ीरो है। मेरे ख्याल से सबसे बढ़िया चीज़ जो आप पैनकेक्स पर डाल सकते हैं वो है मेपल सिरप। लेकिन जरा सोचिए, गोल्डन गू को खाते वक्त आपकी बोतल में से सिरप के बजाय सिर्फ़ हीरे बाहर गिर रहे हैं। <laughs> जैसे कि रेडिट यूज़र क्यूटे ल्यावेर की बॉटल से गिरे। जब उसने अपनी बॉटल को रेफ्रिजरेटर से निकाला तो आपको बता दूँ, वो असली हीरे तो नहीं है, वे रॉक कैंडी क्रिस्टल हैं। ये बड़े क्रिस्टल तब बनते हैं जब मेपल सिरप को पानी, चीनी और मिनरल्स के साथ मिक्स किया जाता है और जब लिक्विड सुपर शुगर या सुपर सैचुरेटेड होता है, जब इस सुपर सैचुरेटेड सिरप को धीरे धीरे ठंडा किया जाता है और बिना किसी हलचल के लंबे समय तक स्टोर किया जाता है तो ये बड़े क्रिस्टल बनना शुरू हो सकते हैं। इस बात पर भी निर्भर होता है कि इसे कितने वक्त के लिए रखा गया है। ये क्रिस्टल कभी कभी पूरे कंटेनर को कोट कर सकते हैं। भाई, वे क्रिस्टल इतने बड़े हैं कि मुझे लगता है कि वॉल्टर वाइट बुला रहे होंगे। बात रूस की करें तो यहाँ का एक इलाका है, कामचटका। यहाँ पर मछली पकड़ने वाला एक छोटा सा गाँव था जिसका नाम किरोवस्की था। हालाँकि अब यहाँ कोई नहीं रहता है, पर यह अभी भी मौजूद है। इस गाँव के कुछ हिस्से जो कि तटरेखा के बहुत ही नज़दीक बने हुए थे, वे धीरे धीरे करके पूरी तरह से बर्बाद हो चुके हैं, जिसका कारण सालों से चलती हुई हवा और ये लहरें हैं। अगर बात 2009 की करें तो ये तस्वीरें हमें बताती हैं कि अपार्टमेंट का सामने वाला हिस्सा तटरेखा के नज़दीक आ पहुँचा है, लेकिन पीछे की ओर से देखें तो पता चलता है कि इसे पानी ने खोखला कर दिया और पीछे सिर्फ़ ये सीमेंट के कुछ हिस्से बचे हुए हैं। लेकिन ये तस्वीर तो साल 2009 में ली गई है। क्या आपको पता है कि अब कैसा दिखता है? आज दस साल के बाद आपको बता दूँ, अगर आप गूगल मैप्स पे से देखते हैं तो ये इमारत एक खंडर की तरह लगती है, पर यह अभी भी खड़ी हुई है। मैंने इसकी आजकल की तस्वीरें खोजने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसके बारे में कुछ भी ट्रैक नहीं हो पाया। क्या आप किसी को जानते हैं जिसके पास इसकी कुछ जानकारी हो? अगर हाँ तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आके बताएँ, और शायद हम ये देख पाएँगे कि एक दशक से ज़्यादा वक्त के बाद अब ये कैसा नज़र आता है। जब वे युवा होते हैं तो बहुत सारे जुड़वा बच्चों की पहचान करना मुश्किल हो जाता है, और खासकर जब उनके माता पिता उन्हें एक जैसे कपड़े पहनाते हैं, जैसे कि ये। How cute. हालाँकि जैसे जैसे वे बड़े होते हैं, उनके पर्यावरण के अनुसार उनमें अलग अलग तरह के गुण आ जाते हैं। ये दो इकसठ साल के एक जैसे दिखने वाले जुड़वा बच्चों ने सूरज के साथ सालों से संपर्क में रहने से महत्वपूर्ण अंतर का अनुभव किया है। ऐसा बताया गया है कि दाएँ ओर वाली लड़की अपनी बहन की तुलना में हर सप्ताह लगभग दस घंटे ज़्यादा धूप के संपर्क में रहती है। सूरज की धूप में मौजूदा रेज, खास करके अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन, त्वचा में प्रवेश कर सकती है और कनेक्टिव टिश्यूज को आराम से ब्रेक डाउन कर देती है, जैसे कि कोलेजन और इलास्टिन, जिसके परिणाम गहरी झुर्रियाँ और काले धब्बे हो सकते हैं, जिसकी वजह से दाहिनी वाली जुड़वा अपनी बहन की तुलना में ज़्यादा बड़ी लगती है, भले ही वे एक उम्र की हैं। भाई, मैं अभी वापस आया।
मैं बस अपने आप को सनस्क्रीन मलने जा रहा हूँ। अब ब्लैकआउट पर्दे की बात करते हैं। वो पर्दे जो हर तरह की रोशनी को रोकते हैं, वे महँगे हो सकते हैं तो पैसे बचाने के लिए कुछ लोग अपनी खिड़कियों पर बस एक मोटा कंबल चढ़ा देते हैं और आप कह सकते हैं ये कंबल सच में अपना काम बखूबी निभाता है, क्योंकि ये एक तरफ़ तो पूरा काला है और दूसरी तरफ़ धूप ने इसे बुरी तरह से ब्लीच कर दिया है। ये पूरी तरह से अब सफ़ेद दिखता है और मजे की बात यह है कि ये कंबल यहाँ लगभग आठ साल से लटका हुआ है। इस दौरान कंबल ने लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया है और रेडियंट धीरे धीरे ब्रोक हो चुके हैं, जिसकी वजह से इसके सारे रंग उड़ चुके हैं। इस प्रोसेस को फ़ोटो डिग्रेडेशन कहा जाता है। कंबल के वो हिस्से जहाँ पर किसी वजह से सूरज की रोशनी नहीं पहुँची है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं, कहीं हिस्सों में कंबल अभी भी काला ही है। खैर, जब तक ये सूरज की रोशनी से आपको बचा रहा है, माइकल जैक्सन का एक कोट है, जब तक इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप काले हैं या सफ़ेद। <laughs> इतिहास में सबसे ज़्यादा आकर्षक थीम ट्यून होने के अलावा टीनेज म्यूटेंट निंजा टर्टल उन्नीस सौ चौरासी की एक कॉमिक बुक क्रिएशन थी, जो कि एक बड़े पैमाने पर मीडिया फ्रेंचाइजी के रूप में सामने आई थी और वे आज तक लोकप्रिय हैं। उनके पास cartoon, live action TV show, video game फ़िल्में, जिनके नाम आपको पता होंगे, लेकिन मेरी खुद की सबसे पसंदीदा 1993 की टीनेज म्यूटेंट निंजा टर्टल 3 थी, एक live action martial art film जिसे लोगों ने कॉमिक स्टाइल के टर्टल जैसे कपड़े पहनकर तैयार किया था। अफसोस की बात है कि ये ज्यादा समय तक नहीं चला। सचमुच, क्या आपको लियोनार्डो के बैंगनी बंधन का पूरा एनिमेट्रोनिक बॉडी सूट याद है? चलो खैर, 2019 में सूट को कारखाने से बाहर निकाला गया, जो कि वहाँ सड़ने के लिए छोड़ दिया गया था लगभग 20 साल बाद। और बाप रे बाप, ये जी हाँ, ये मेरे बचपन के यादगार लम्हों में से एक है। ये कॉस्ट्यूम बहुत सारी चीजों का मिक्सअप है, जैसे फोम, लेटेक्स चमड़े के घुटने और कोहनी के पैड के साथ साथ राल के दांतों और आँखें भी हैं। इसीलिए इसमें जो हार्ड रेसिन है उसमें खास बदलाव नहीं है, जबकि लेटेक्स सूख जाता है और उखड़ जाता है, जिसकी वजह से सूट को फिर से बनाना मुश्किल हो जाता है। हालाँकि अभी भी नीलामी के लिए चला गया था 2019 में पंद्रह हजार डॉलर के लिए। पर कोई बात नहीं लियोनार्डो, तुम अभी भी मेरे पसंदीदा हो, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन लियोनार्डो अकेले ऐसे एनिमेट्रोनिक नहीं है जो कि वक्त का शिकार हो चुके हैं। स्टार वॉर्स के little green riddle master Yoda, जो कि पहली बार 1980 की film the Empire Strikes Back में दिखाई दिए थे, वो भी एक एनिमेट्रोनिक रचना थी जिसे उस जमाने के महान लेजेंडरी फ्रैंक ओजेड ने बनाया था। हालाँकि इसका ओरिजिनल डिजाइन एक पॉप कल्चर आइकन है। छोटे हरे लेटेक्स के मास्क उन दिनों में बहुत ज्यादा मशहूर हुआ करते थे, ठीक लियोनार्डो की तरह। लेकिन लेटेक्स सूख गया है, सिकुड़ गया है, झुर्रीदार हो गया और उखड़ भी गया है पिछले चालीस सालों में। हालाँकि अगर आपको लगता है कि आँखों के बिना मुखौटा डरावना हो सकता है तो कृपया आप एक बार इस एनिमेट्रोनिक को जरूर देखिए। जबकि ज्यादातर चीजें समय के साथ खराब हो जाती हैं, कुछ नई चीजें भी बनती हैं, खासकर अगर आप गटर जैसी जगहों पर देख रहे हैं, जैसा कि टिकटॉक यूजर स्पेंसर क्लेस ने किया है।
भाई, जब मैंने इसे पहली बार देखा तो मुझे लगा कि ये गंदगी से भरी हुई पूरी की पूरी ईंट को ही उखाड़ रहा है, लेकिन ये तो असल में एक बड़ा पुराना स्पंज है। बहुत सी जगह नाली को इस चीज़ से भर दिया जाता है ताकि किसी तरह की मॉस या पत्तियों से ये भर ना जाए और चलते हुए पानी पर रोक न लग जाए। यहाँ पानी बहुत ही आराम से बिना ब्लॉक हुए इस स्पॉन्ज के बीच में से चलता रहता है। तो भाई, ये काफ़ी दिलचस्प तरीका है और इसे इतनी आसानी से साफ़ होता देखकर मैं भी पूरे तरीके से खुश हूँ। अरे यार, एक बात तो मेरे दिमाग से निकल गई। क्या आप जानते हैं उन छोटे हथौड़ों को क्या कहा जाता है? अरे वही जो अदालत में जज डेस्क पर पीट के धमकाया करते हैं। आप अभी अदालत में हुई, तुम सीधे जेल में जाओ, किसी के पास मत जाओ, दो सौ डॉलर्स मत लीजिए। यार हे भगवान, मुझे ये पता था। हाँ गैबल। जी हाँ वही वही, इस हथौड़ी को गेबल बोलते हैं। आप देख सकते हैं कि हम इसकी तुलना एक नए गेबल से क्यों कर रहे हैं। इस गेबल के सिरे को इतना पटका गया है कि ये बाहर की ओर चपटा हो गया। मैं ये सोच रहा हूँ कि इस जज ने कितने बार लोगों को सजा सुनाई है, लेकिन क्या आपको पता है कि गेबल आमतौर पर तांबे से नहीं बने होते हैं। जब तक एक जज की कोई खास वजह नहीं होती, ये गैबल जैसा दिखता ज़रूर है, लेकिन असल में ये एक तांबे का पाइप है जिसका उपयोग धूम्रपान के लिए किया जाता है। तंबाकू को कप के अंदर रखकर जला जाता है और एक बार ये जल जाता है तो राख को बाहर निकाल दिया जाता है ताकि इसे फिर से भरा जा सके। तो पाँच साल में हज़ारों बार इस रेडिट यूज़र एकेडमिक एसोसिएट 91 ने इस कप को खाली करने के लिए इसको पलटा है, जिससे पुराने तांबे के पाइप का सिरा उसके नए तांबे के पाइप की तुलना में पूरी तरह से चपटा हो गया, जबकि धूम्रपान आपके लिए असल में हानिकारक है। लेकिन इस चीज़ को पटकने में मज़ा तो आता होगा ना। ये मूरिंग रिंग तो अक्सर बेस या डॉक पर पाए जाते हैं और इन्हें एक एंकर पॉइंट के रूप में नावों को एक जगह बांधने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो तेज लहरों से बची रहे। अब ये चीज़ मोटी, भारी और ज़मीन में गहराई तक गाड़ी जाती है क्योंकि इनको बहुत सारे वज़न को सहना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये भी है कि सालों से इस्तेमाल करने वाली ये रिंग्स उस सतह को घिसना शुरू कर सकती है जिस पर वे बने होते हैं। जैसे कि इसको देख लो, ये न केवल पत्थर को घिसकर उसके गोल आकार की नाली के अंदर चली गई है, इसने लोहे की पिंस को भी घिस दिया है, जिसकी मदद से इस जगह पर लगाई गई है। भाई, कुछ सालों के बाद तो ये चीज़ शायद नरक की गहराई में चली जाएगी। अगर आप भी मेरी तरह 1990 के दशक में ज़िंदा थे और आपको शायद नोकिया फ़ोन का सुनहरा युग याद ही होगा और आज के स्मार्टफ़ोन की तरह नहीं, भाई इन फ़ोन की बैटरी लाइफ तो हफ्तों तक चलती थी और साथ ही साथ उनके पास अब तक का सबसे बड़ा गेम स्नेक पहले से इंस्टॉल होता था और ये फ़ोन तो डायमंड से भी मज़बूत हुआ करते थे। अगर खुशकिस्मती से कभी आपके पुराने नोकिया फ़ोन किसी सड़क पर मिल जाए, भले ही आपको किसी डामर में फेंके हुए मिले और भले ही इस रोड पर इसके ऊपर से पिछले 20 सालों में गाड़ियाँ चलती गई होंगी, ये अभी भी कुछ हद तक बरकरार होता है। मुझे यकीन है कि इसमें अभी भी 80 परसेंट चार्ज होता है। <laughs> खैर, ठीक से देखने पर ऐसा लगता है कि ये सिर्फ़ एक फ़ोन केस कवर हो सकता है, लेकिन फिर भी वो स्क्रीन जैसे टुकड़े में ऐसे में कभी भी वहाँ पॉट होल बनने की संभावना नहीं थी। चलो अब एक नज़र जिसे पे पिनोनी की तरह करते हैं। इटली के प्रसिद्ध कलाकार और मूर्तिकार, लेकिन किसी भी अच्छे कलाकार की तरह समय के साथ उनकी कलाकारी में भी काफ़ी मतलब खोजा जा सकता है। तो इस वीडियो में हम उनकी एक कलाकारी पर नज़र डालेंगे, जिसका नाम एक पॉइंट तक इसका विकास होता रहेगा है।
जो कि उनके अपने हाथों पर बनाई हुई ब्रॉन्ज कास्ट की एक सीरीज़ है, जिसमें उन्होंने एक बहुत बड़े पेड़ पर अपना हाथ बनाया है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। जैसे जैसे पेड़ बढ़ते गए, हाथों ने उन्हें जकड़ लिया। लंबे लंबे उंगलियों के निशान उस पेड़ के अंदर अपनी जगह बनाते गए। जैसे जैसे हाथों ने उस पर मज़बूत पकड़ बनाई हो। हालाँकि तब से पेड़ों का बढ़ना तो जारी रहा और कुछ ने असल में उन हाथों को अपने अंदर ही खींच लिया जो कि कभी इन पर टंगे हुए थे। यहाँ फिर से एक मामला एडाफोकोट्रोपिज्म का आता है। मुझे लगता है कि इस कला के टाइटल को बदलने की ज़रूरत हो सकती है। हालाँकि उसको दूसरी कलाकारी बिफोर कैजियोन इससे ठीक उल्टी है, जिसे लगभग उन्नीस सौ सतासी में बनाया गया था। पेनोन ने एक पेड़ की शाखा को दिखाया जिसमें एक मानव का हाथ पेड़ पर दबाया गया था। ऐसा करने के लिए उसने काफ़ी साल लगाए होंगे और बहुत सारी मेहनत की होगी। वे अपनी हथेली को किसी पेड़ पर दिखाने में सफल रहा होगा। ये दिखने में बहुत सुंदर तो है ही, लेकिन ये साथ ही साथ एक खास रियलिस्टिक ब्रॉन्ज ट्री है, जिस पर उसने अपने ही हाथों से अपना हाथ तराशा है। तो कम से कम पेड़ों पर ब्रॉन्ज के हाथ के बजाय कला के नज़ारा वाकई समय की कसौटी पर खरा उतरा है। मेरे पिताजी कसम खाते हैं कि उनके पास जो फावड़ा है वे पचास साल से है, लेकिन अगर वो इससे आधा भी काम करते जितना कि अगला आदमी कर रहा तो भाई मुझे नहीं लगता कि फावड़ा पचास मिनट तक भी चलता है। यहाँ बाईं की तरफ़ एक बिल्कुल नया फावड़ा है और दाएँ की तरफ़ वो फावड़ा जिसने नब्बे हज़ार पेड़ लगाने में मदद की है। ये पेड़ उन्होंने एक सीज़न के दौरान लगाए हैं जो लगभग चार महीने का होता है। तो रेडिट यूज़र अगर जग डा मैड बैट का दावा है कि उन्होंने लगभग नब्बे हज़ार गड्ढे पाइन, डगलस फिर और स्प्रूस जैसे पौधों के लिए खोदे हैं, जिससे ये फावड़ा कई इंच तक घिस गया। भाई साहब, ये गड्ढा खोदने का काम तो काफ़ी बड़ा और लंबा लग रहा है। हम सभी की एक पसंदीदा जगह होती है भाई। जब हम पिछले फ़िल्म देखते हैं, कुछ लोग आगे बैठना पसंद करते हैं तो कुछ पीछे, लेकिन इस थिएटर में वाकई एक ऐसी सीट है जिस पर हर कोई बैठना चाहता है। खैर, इस रेडिट पोस्टर जिसने ये तस्वीर अपलोड की है, उसने इस बात का कोई ज़िक्र नहीं किया कि ये जगह कितनी बड़ी है। उन्होंने बस इतना बोला है कि ये पीछे से बीच की तीन लाइन्स वाली सीट थी। शायद ये वो सीट है जहाँ सभी बड़े ऑडियो फ़ाइल बैठते हैं, ताकि ज़ाहिर तौर पर ऑडियो इंजीनियर आमतौर पर साउंड को इस तरह सेट करते हैं ताकि वो पीछे की तरफ़ सबसे बढ़िया सुनाई देता है। चलो तो मुझे कुछ भी पता चल गया भाई, अगली बार से किस जगह पर बैठना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि पेप्सी हमेशा ब्राउन रंग की नहीं होती? जी हाँ, ये पता चला है कि यहाँ एक लिमिटेड एडिशन पेप्सी गोल्ड है जो दुनिया में लगभग साठ सालों में मौजूद है। कम से कम मुझे उम्मीद ये है, नहीं तो ये बंद बोतल जो कि लगभग 1950 की है, इसे देखकर शक ज़रूर होता है। हाँ तो ये पेप्सी गोल्ड नहीं है, फिर भी एक पेप्सी तो है। असल में ये पेप्सी नहीं है, ये एक कोक है जिसे एक महीने के लिए धूप में छोड़ दिया गया है। लेकिन इसमें कुछ ऐसा पीला रंग है। अब मुझे पता है कि आप क्या सोच रहे हैं, क्योंकि पुरानी बोतलों में पेशाब कर रहा है और फिर से इन्हें सील कर रहा है, लेकिन असल में ये कोला है। इस बात का हमने पहले भी ज़िक्र किया है कि इसे फ़ोटो डिग्रेडेशन कहते हैं। सूरज की रोशनी में होने की वजह से यूवीए रेडिएशन लिक्विड को ब्लीच कर देता है, जो धीरे धीरे इसे पीला कर देता है। खैर, ऐसा हमेशा नहीं होता, कभी कभी ये पेशाब हो सकता है। तो अगर आपको कभी कोला की बोतल में पीला रंग दिखाई दे तो भाई जोखिम मत उठाना, मुझ पर विश्वास करो। मैं अपने कुत्ते से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मुझे बुरा तब लगता है जब मैं पूप बैग खरीदता हूँ। ऐसा लगता है कि ये सारा प्लास्टिक जाया है। हालाँकि कुछ पूप बैग पूरी तरह से बायोडिग्रेडेबल हैं, जैसा कि रेडिट यूजर टेरेंस बोगार्ट्स ने साबित किया है। उन्हें जब एक पुराना पूप बैग मिला जो कि लगभग डेढ़ साल पुराना था, ये बैग धीरे धीरे सड़ चुका था, लेकिन फिर भी एक रोल था। ये सिर्फ़ इसलिए था क्योंकि बैगों को सुखाकर रखा गया था। तो अगर वे गीले हो गए होते तो इसके बजाय वो घुल जाते। खैर, वे समय के साथ टूट जाते हैं, लेकिन मैं ऐसी चीज़ें अक्सर भूल जाता हूँ और आखिर में किसी भी चीज़ से अपने कुत्ते का गोबर साफ़ कर देता हूँ, जो भी इस वक्त मेरे जेब से निकलता है। जब आप समुद्र तट पर जाते हैं तो आप सूरज, समुद्र और रेत की उम्मीद करते हैं, लेकिन कभी कभी आप किनारे पर अजीब चीज़ें पा सकते हैं। बोतलों में कोई संदेश, खजाने के संदूक या ईंटों से बनी हुई एक बड़ी चट्टान। अरे रुको, वो आखिरी वाला क्या था? जी हाँ एक लाल ईंट की दीवार का हिस्सा है जो कि धीरे धीरे किनारे पर लहरों से होने वाले कटाव की वजह से चिकना और गोल हो चुका है। लेकिन भाई साहब, ये यहाँ इस किनारे पर पहुँचा कैसे और साथ ही साथ कंक्रीट और पत्थर से भी बने स्लैब से घिरा हुआ है? ये संभावना है कि इनका उपयोग वेव ब्रेकर के रूप में किया जा रहा है, जो पानी से कटाव के प्रभाव को कम करता है ताकि तटरेखा स्वयं बरकरार रहे और जैसे जैसे आप देख ही रहे हैं कि ये टूटी हुई दीवारें समय के साथ धीरे धीरे चिकनी हो चुकी हैं। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि कभी ना कभी ये दीवारें लहरों के प्रभाव से घिसकर सिर्फ़ एक ईंट बन जाएगी। चलो, ये तो अब वक्त ही बताएगा। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाने के लिए कड़ी मेहनत करता हूँ, लेकिन मैंने हाल ही में थोड़ी छुट्टी लेकर अच्छी कमाई वाले आर और आर के लिए तुर्की गया था। जब मैं वहाँ पर गया, मैंने कपडोसिया का दौरा किया और हालाँकि मुझे आराम करना था, पर मुझे ऐसा मिला जो मुझे बस आपके साथ शेयर करना है। इन्हें the fairy chimney के नाम से जाना जाता है। ये भूवैज्ञानिक घटनाएँ हैं जो कि ज्वालामुखी विस्फोटों का परिणाम है, जहाँ राख की एक मोटी परत ने इस इलाके को पूरी तरह से काफ़ी साल से ढका हुआ है, जिसने एक नरम चट्टान का निर्माण किया। जिसे टफ कहा जाता है। लेकिन लाखों सालों के दौरान कटाव ने टफ और नीचे की चट्टान की अलग अलग परतों को घिस दिया है। बेसाल जैसी चट्टानें ये दूसरी ज्वालामुखी और गहरे रंग की चट्टानें ये टफ की तुलना में ज़्यादा मज़बूत होती हैं, जिससे चिमनी के खंभों के ऊपर बड़ी छत जैसे आकार बन जाता है। चिमनियों के किनारों में गुफा जैसे आकार के होने के कारण लोगों ने उन्हें नेचुरल घरों के रूप में उपयोग करना शुरू कर दिया और तब से टूरिस्ट ने भी साइट का दौरा करना शुरू कर दिया है। अपने अनगिनत पैरों के साथ नरम चट्टान में छोटी प्राकृतिक सीढ़ियों का होना, अपनी आँखों से समय के प्रभावों का इतना शक्तिशाली उदाहरण देखना बहुत ही हैरान कर देने वाला है। भाई, देखा जाए तो तकनीकी रूप से इसका मतलब यह है कि मैं छुट्टी पर रहते हुए काम कर रहा था और ये काफ़ी दिलचस्प भी है। सैन फ्रांसिस्को का गोल्डन गेट ब्रिज एक हैरान कर देने वाली निशानी जो समय की कसौटी पर खरी उतरी है, जब इसको बनाने का काम उन्नीस सौ सैंतीस में पूरा हुआ। हालाँकि ये पुल अपने आप में कुछ खास तो नहीं है, लेकिन फोर्ट पॉइंट नामक एक इलाका जो पुल के करीब है, वो बहुत ही अद्भुत है। यहाँ लोहे के विशाल जंजीरों ने सालों से बे साइड पाथवे के किनारे को खास बनाया, लेकिन कुछ जगह पर लिंक पूरी तरह से लकड़ी की तरह दिखते हैं। वे भूरे रंग के होते हैं, फड़फड़ाते हैं और किसी छाल की तरह लगते हैं। ये कैसे संभव है? खैर, ये विशाल जंजीरें रॉट आयरन से बनी होती हैं, जो एक ऐसा लोहा है जिसे गर्म किया जाता है और उस पर औजारों से काम किया जाता है, ना कि कास्ट आयरन की तरह पिघलाकर उसका आकार बदलता है। इस तरह से इसको गर्म करके इस पर काम किया जाता है और इसी वजह से ये गढ़ा हुआ लोहा दिखने में दानेदार होता है और इसलिए खारे पानी की खाड़ी जगह में जंग लगे लोहे से इन दानेदार परतों को पता चलता है, जिससे ये लकड़ी जैसी बनावट बन जाती है। आपको आश्चर्य होगा कि क्या ये अभी भी लोहे की तरह मज़बूत है? ये जंग की वजह से लकड़ी की तरह कमज़ोर बन गया होगा। आप लोगों को क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा।
अब मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, लेकिन मुझे किसी नल से टपकता हुआ पानी बहुत ही परेशान करता है। ये सिर्फ़ शोर नहीं करता, इसमें थोड़ा सा डर भी रहता है कि लगातार टपकने से सिंक का हिस्सा उखड़ तो नहीं जाएगा। <laughs> आपको लगता है कि मैं तरकीन हो रहा हूँ। खैर, इस पर जरा अपनी नज़र घुमाएँ। यह तस्वीर एक रेडिट यूज़र सेंट्रो 99 के द्वारा एक पब्लिक बाथरूम में ली गई थी। लेकिन फ़र्क यह है कि ये पानी टपकने वाले नल के कारण नहीं, बल्कि टपकने वाले साबुन के डिस्पेंसर के कारण हुआ था। इस डिस्पेंसर से लगातार एक कमज़ोर एल्कलाइन धारा के गिरने से इस सिंक में उस जगह से पूरी तरह से इसको उसने खराब कर दिया, जिससे मेटल के अंदर एक छेद जैसा हुआ है भाई। अब मैं प्लम्बर तो नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि नारंगी और पीले हिस्से तांबे और पीतल के हो सकते हैं। अगर कोई उत्साही प्लम्बर मेरी वीडियो को देख रहा है तो कृपया मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताएँ कि ये असली चीज़ है क्या। अब इस वीडियो में मेरे पसंदीदा भाग पर जाने का समय है। आप लोगों द्वारा भेजी गई कुछ तस्वीरें। आप समय के साथ चीज़ों में आने वाले बदलाव के दूसरे उदाहरणों पर अपनी नज़र रख रहे हैं और उनमें से कुछ इतने अच्छे हैं कि मुझे बस उनके बारे में बात करनी है। जैसे कि ये क्लिप डेविडसन बॉक ने भेजी है। इसने एक पुल टेबल की तस्वीर भेजी है जो कि एक बिल्डिंग चिकन बॉक्स में है, जो नंटुकेट आइलैंड पर है। सालों से टेबल के चारों ओर घूमने वाले इंसानों ने किनारे के चारों ओर फर्श को ऐसा बना दिया जिससे ऐसा लगता है कि टेबल को फंसाया गया है। बहुत अच्छा डेविडसन। हमारे दूसरे प्यारे व्यूअर लियो हैं जो कि फिनलैंड के हैं। इन्होंने बहुत ही दिलचस्प तस्वीर भेजी है जिसमें वे अपने नए और पुराने बाकी लोग की तुलना कर रहे हैं और बाईं ओर का बेज रंग का लॉक लगभग पांच साल पुराना है जो अपने चमकीले नारंगी वाले रंग से फीका पड़ गया है। उस समय में कुछ डिज़ाइन परिवर्तन भी हुए हैं। वो चाबी एक नया आकार की है और ताला एक अलग स्थान पर। फिर भी वो, अरे बाप रे, वो बच्चे का क्या ही कहना, एक बीमार फीका। और आखिर में इस शानदार तुलना की वाली तस्वीर हमारे दर्शकों में से ओमर इन बार की ओर आती है। ये लकड़ी का चम्मच उसके पिताजी ने लगभग बीस साल पहले खरीदा था, जिसका उनका परिवार लगभग हर दिन पकाने के लिए इस्तेमाल करता है, जबकि मुझे संदेह है कि यहाँ बाएँ और दाएँ दोनों एक ही किस्म के चम्मच है। अच्छी तरह से घिसा हुआ दाहिने वाला चम्मच इतना इस्तेमाल किया गया कि इसका आखिरी वाला हिस्सा एक पेडल जितना बचा होगा। ज़ाहिर है, इस परिवार को खाना खाना बहुत पसंद है। धन्यवाद दोस्तों, आपका उदाहरण बहुत अच्छा लगा। तो अगर किसी के पास इस तरह का उदाहरण और है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। क्या पता दूसरा वीडियो आपके नाम आ जाए। चलिए, समय के इस पहलू में आपको सबसे दिलचस्प उदाहरण कौन सा लगा, नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताया। और देखने के लिए शुक्रिया।